रामचंद्र कह गए सिया से, कलयुग का रावण आएगा, वो राम राज्य के नाम पर मदिरालय खुलवाएगा और मंदिर बंद करवाएगा। जी हाँ, आज यही हालत है मेरे भारत देश के। मंदिरों को बंद रखा जा रहा है, लेकिन मदिरालय यानी शराब की दुकान, ठेकों को, दारू की दुकान को खोला जा रहा है। मैं कड़ी निंदा करता हूँ इस चीज़ का, विरोध करता हूँ। ये देश की राजनीति शुरू हुई थी राम राज्य लाने की, लेकिन राम भगवान के राज्य में शराब, मदिरा और इस तरह के ठेकों का इस्तेमाल नहीं किया जाता था। उस राज्य में शराब नहीं पी जाती थी, लेकिन राम राज्य की जगह ये रावण राज ले आए हैं। मैं इस देश की सरकार, भारतीय जनता पार्टी की सरकार से पूछना चाहता हूँ कि मंदिर में जाने से कोरोना हो सकता है तो दारू के ठेके पे जाने पे क्यों नहीं हो सकता? आज अगर दारू के ठेके पे जाने से कोरोना फैलेगा तो उसका जिम्मेदार आखिर कौन होगा? आज हाथ जोड़ के मेरा भारतीय जनता पार्टी की सरकार, भाजपा सरकार से निवेदन है कि ये जो आपने कदम उठाया है, ये जो निर्णय लिया है, इसको वापस लीजिए, क्योंकि इसका बहुत ही भयानक परिणाम देश को भुगतना पड़ेगा। आज डेढ़ महीने के इस क्षण में, इस कार्यकाल में कई डॉक्टर, कई फौजी और कई पुलिसकर्मी और लगभग भारत की पिचासी परसेंट जनता का योगदान रहा है। उन्होंने अपना बलिदान भी दिया है कुछ लोगों ने, ताकि लॉकडाउन को संभव बनाया जा सके और कोरोना को रोका जा सके। और आप शराब की दुकान खुलवा के कोरोना वायरस को बढ़ाने में एक बहुत बड़ी भूमिका निभाने जा रहे हैं। आज अमीर आदमी तो दारू पी लेगा, लेकिन जरा सोचिए उस गरीब आदमी का जिसकी डेढ़ महीने के लॉकडाउन के कारण कमर टूट गई है, जो 200-300 रुपए की धाड़की किया करता था, आज उसके पास पैसा नहीं है। लेकिन जब दारू की दुकान खुलेगी, अमीर आदमी दारू पिएगा तो उसका मन भी ललचाएगा और वो जब जेब में पैसा नहीं होगा तो वो घर जाएगा, घर जाने के बाद अपनी बीवी से लड़ेगा, अपनी पत्नी को मारेगा और उससे उसके गहने छीन के जौहरी के पास बेचकर दारू पी जाएगा। तो इस देश को इस तरह से मत बांटिए, इस तरह से खतरे में मत डालिए। मेरा भाजपा सरकार से हाथ जोड़ के निवेदन है कि भैया, भाई साहब, जो भी भाषा आप समझते हैं, आप कृपया करके मदिरालय दारू की दुकान नहीं खुलवाइए। मैं अभी।